और आइए फटाफट खबरों के बाद अब खबरें विस्तार से आपको बता देते हैं। कृषि कानूनों के रद्द होने के बाद आज आंदोलनकारी किसान Delhi Border को पूरी तरह खाली कर देंगे। किसानों का अंतिम जत्था आज दिल्ली के Ghazipur Border के मुजफ्फरनगर लौट जाएगा। इस जत्थे में सबसे खास होंगे राकेश टिकैत, जो आंदोलन की रीढ़ रहे।
किसान आंदोलन का सबसे बड़ा चेहरा,
ये शाहीन बाग के आंदोलन नहीं है कि कोरोना का बहाना लगा के सरकारें खत्म करवा देगी आंदोलन।
जिसकी एक आवाज पर देश भर के किसान एकजुट हुए,
दिल्ली सरकार फिर कान खोल कर सुन ले, ये किसान भी वही है और ये ट्रैक्टर भी वही है। दिल्ली की तरफ को जब भी कॉल हो ध्यान रखना, ये आर पार की लड़ाई है।
जिसकी जिद के आगे सरकार को भी झुकना पड़ा।
ये तो काले कानून तो मुर्दा है, घर में मुर्दा पड़ा हुआ है, उसका इतने अंतिम संस्कार नहीं करते, कोई मुर्दे को शमशान घाट पर जब वापसी लेकर कोई जाता है।
वो राकेश टिकैत 383 दिन बाद आज अपने घर लौट रहे हैं। भारतीय किसान यूनियन ने राकेश टिकैत की ये तस्वीर ट्विटर कर किसानों की फतेह मार्च को ऐतिहासिक बनाने की अपील की है। भारतीय किसान यूनियन के मुताबिक राकेश टिकैत सुबह 9 बजे दिल्ली के Ghazipur Border से अपने गांव मुजफ्फरनगर के सिसौली के लिए रवाना होंगे। इस दौरान मोदीनगर, मेरठ, खतौली, मंसूरपुर, सौरभ चौपाल में टिकैत का भव्य स्वागत होगा। राकेश टिकैत शाम 4 बजे के करीब सिसौली पहुंचेंगे। सिसौली पहुंचकर टिकैत सबसे पहले उस चबूतरे पर जाएंगे जहां इन्होंने कृषि कानून रद्द होने तक घर वापस न लौटने का प्रण लिया था। आपको बता दें कि इसी चबूतरे पर बैठकर कभी किसान नेता महेंद्र सिंह टिकैत सर्वखाप के फैसले लिया करते थे, जो राकेश टिकैत के पिता थे। राकेश टिकैत की घर वापसी को लेकर सर्वखाप मुख्यालय सौरम और भारतीय किसान यूनियन के मुख्यालय सिसौली में जोरदार तैयारियां की गई हैं। सिसौली में किसान भवन को खूबसूरत रोशनी से सजाया गया है। 11 क्विंटल लड्डू बनाए जा रहे हैं। तैयारियों की कमान खुद भारतीय किसान यूनियन के अध्यक्ष नरेश टिकैत संभाल रहे हैं।
किसान बिल पे जो आंदोलन हुआ था उसको जीतने के बाद कल पहली बार भारतीय किसानों के राष्ट्रीय प्रवक्ता किसान मसीहा चौधरी राकेश टिकैत जी सिसौली आ रहे हैं और पूरे क्षेत्र के किसानों में उत्साह है। स्वागत करने के लिए कल सभी अपने ट्रैक्टर ट्रॉली से किसान फतेह मार्च को सफल बनाने का काम करेंगे।
राकेश टिकैत की घर वापसी उन लोगों के लिए भी राहत लेकर आएगी जो पिछले एक साल से यूपी के दिल्ली और दिल्ली से यूपी जाने में घंटों ट्रैफिक जाम का सामना कर रहे थे। राकेश टिकैत की अगुवाई में किसानों ने Ghazipur Border पर दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे को जाम कर दिया था, लेकिन अब टिकैत के लौटने के बाद एक्सप्रेसवे को अगले 1 से 2 दिन में ट्रैफिक के लिए पूरी तरह खोल दिया जाएगा। 6 लेन वाली इस एक्सप्रेस की 3 लेन यानी दिल्ली से यूपी जाने वाली सड़क पहले से खुली थी, लेकिन अब बाकी की 3 लेन भी चालू हो जाएंगी।
इस वक्त मैं गाजीपुर मोर्चे पर हूं और यहां से किसानों ने तेजी से निकलना शुरू कर दिया। ये किसान अपने घरों की तरफ लौट रहे हैं। आप देख सकते हैं किस तरह से टैंकर के ऊपर पलंग रखे हुए थे और अब गाड़ियों में जितनी भी गाड़ियां हैं सुबह से अपने घरों की तरफ लौट रही हैं। आप देखिए कि इन गाड़ियों में ज़्यादातर किसान हैं जो पिछले एक साल से इस मोर्चे पर बैठे थे।
राकेश टिकैत भले ही घर लौट रहे हैं, लेकिन इनके तेवर अभी भी नरम नहीं पड़े हैं। कल जींद में Haryana के टोलों पर धरना खत्म करने का ऐलान करते हुए टिकैत ने सरकार को चेताया कि अगर 15 जनवरी तक वादे पूरे नहीं हुए तो किसान वापस भी लौट सकते हैं।
ठीक रहा, एक साल की मेहनत रही, ये हमेशा याद आता रहेगा, ये मोर्चा, ये लोग सब याद आएंगे।
यूपी में विधानसभा चुनाव से पहले राकेश टिकैत की घर वापसी सत्ताधारी बीजेपी के लिए भी बड़ी राहत होगी। जाट, सिख, मुस्लिम लामबंदी और राकेश टिकैत की वजह से बीजेपी को पश्चिमी यूपी में बड़ा नुकसान होने का डर सता रहा था, लेकिन कृषि कानूनों की वापसी के बाद अब हालात तेजी से बदल रहे हैं।
किसान घर लौट रहे हैं, बीजेपी को राहत की उम्मीद है, लेकिन बीजेपी जो अभी किसान आंदोलन से उबरी नहीं है कि लखीमपुर कांड के भंवर में फिर फंस गई है। किसान नेता राकेश टिकैत ने भी टेनी के इस्तीफे की मांग कर बीजेपी की धड़कनें बढ़ा दी है। सवाल यह है कि एसआईटी की रिपोर्ट के बाद क्या अब केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी इस्तीफा देंगे?
क्या अब लखीमपुर कांड पर टिकैत बढ़ाएंगे सरकार की टेंशन?
पूरी एसआईटी ने ठीक अपनी जांच करी है। अब जो टेनी है उसको इस्तीफा दे देना चाहिए, नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे देना चाहिए।
क्या चुनाव से पहले किसान फिर देंगे सरकार को चुनौती?
योजना इन्होंने बनाई, हत्या इन्होंने की और ये लगातार झूठ बोलते रहे। पूरा यूपी के जो मुख्यमंत्री हैं वो झूठ बोलते रहे, टोनी जो गृह राज्य मंत्री हैं वो झूठ बोलते रहे।
क्या गृह राज्य मंत्री से इस्तीफे पर अब होगी आर पार की लड़ाई?
ये कैसा है कि मंत्री जी को नहीं मालूम अपना बेटा इस तरह की हत्या करने वाला है। गाड़ी मंत्री जी की मजाक है, आंखों में धूल झोंक रहे हैं देश की जनता की। आप उत्तर प्रदेश जनता देख रही है, देश देख रहा है।
किसान नेताओं और विपक्ष के तल्ख तेवर इसलिए हैं क्योंकि लखीमपुर खीरी कांड की जांच कर रही एसआईटी ने 3 अक्टूबर की हिंसा को सुनियोजित माना है।
लखीमपुर कांड को एसआईटी ने ना तो लापरवाही माना है और ना ही हादसा। एसआईटी के मुताबिक ये सोची समझी साजिश थी जिसमें किसानों को जान से मारने की नीयत से उन्हें जीप से कुचलने का प्लान बनाया गया था। एसआईटी ने केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा टेनी के बेटे आशीष मिश्रा को साजिश का मास्टरमाइंड भी बताया है।
जांच में मिले सबूतों के आधार पर एसआईटी ने गृह राज्य मंत्री के बेटे आशीष मिश्रा समेत 14 लोगों को आरोपी बनाया है, जिनके खिलाफ गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज करने के लिए एसआईटी ने कोर्ट में अर्जी भी दे दी है। एसआईटी अब आरोपियों पर हत्या, हत्या की कोशिश, आपराधिक साजिश का मुकदमा दर्ज कर रही है। इसके अलावा आरोपियों को दंगा करने, लाइसेंसी हथियारों का दुरुपयोग करने और घातक हथियारों से गंभीर चोट पहुंचाने की भी धाराओं में मुकदमा दर्ज किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में बनी एसआईटी की इस जांच रिपोर्ट से अजय मिश्रा टेनी और उनके बेटे की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। इसका अंदाजा शायद अब मंत्री जी को भी हो गया है। इसलिए कल रिपोर्ट के सार्वजनिक होते ही मंत्री जी लखीमपुर जेल में बंद अपने बेटे से मिलने भी पहुंचे, लेकिन सवालों का जवाब देने के लिए वो तैयार नहीं है।
नहीं, क्यों डालोगे भाई? जब बुलाए तब डालो।
मंत्री जी के जवाब से साफ है कि वो सवालों से बच रहे हैं और अब बचने के अलावा शायद कोई रास्ता भी नहीं है, क्योंकि ज्यादा दिन नहीं बीते जब वो और उनके बेटे बड़े बड़े दावे कर रहे थे।
किसी भी धारा में एफआईआर हो, लेकिन जब तक सबूत नहीं है और जो चीज़ें स्पष्ट कर रही हैं हमारी कि हम कार्यक्रम स्थल पर नहीं थे, ना हमारा पुत्र कार्यक्रम स्थल पर था, ये सारी बातें स्पष्ट हो चुकी हैं।
ऐसा सभी लोग हमारे जनपद के लोग जानते हैं, बड़े विशाल रूप में वो दंगल का आयोजन होता है। तो सुबह 9 बजे से लेकर के कार्यक्रम के समापन तक हम बनबीरपुर में ही थे।
इतना ही नहीं, लखीमपुर कांड पर चौतरफा घिरने के बाद केंद्रीय गृह राज्य मंत्री ने यहां तक दावा किया था,
एक मंत्री ने किसानों को मारने का काम किया है। प्रधानमंत्री जानते हैं, उनके साथ उनकी टीम में है। हमने कहा उस समय भी डिस्कशन नहीं होने दी।
सवाल यह है कि क्या गृह राज्य मंत्री को इस्तीफा देना चाहिए, नहीं देना चाहिए, सरकार को अब हटाना चाहिए। और यही बात विपक्ष और पूरी जनता कह रही थी, अगर दोषी है कोई जान लेने, जिनकी हत्या हुई है किसानों पे गाड़ी से कुचल दिया गया, उसके जिम्मेदार भारतीय जनता पार्टी के मंत्री, गृह राज्य मंत्री और उनके बेटे जिन पे आरोप हैं, वो कम से कम साबित तो हुआ है।
तो जो सबसे बड़े दोषी हैं उनके पिता जो गर्भोक्ति से किसानों को कुचलने की बात कर रहे थे, वो मंत्री बने बैठे हैं। और इसलिए मैं कह रहा हूं कि सरकार की नीति और नीयत दोनों में खोट है। जब मेरा कातिल ही मेरा मुंसिफ है, क्या मेरे हक में फैसला देगा?
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।